नमस्कार फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर अमित कुमार दुबे, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर जिसका नाम है डॉक्टर अमित के दुबे। आज का ये टॉपिक है कि क्या Muh ka Cancer बिना सर्जरी के अपने आप ठीक हो सकता है। आज इसी टॉपिक पर बात करते हैं और देखते हैं कि कितने लोग इससे अवेयर हैं, क्योंकि जानकारी ही बचाव है।
जैसे कि
बहुत सारे ऐसे पेशेंट आते हैं हमारे पास कि वो शुरुआत में ही घबराए रहते हैं कि अगर मुंह के अंदर थोड़ा सा छाला भी है या मुंह के अंदर हल्का सा भी वेसाइकल फॉर्मेशन हो रहा है या वाइट पैचेस आ गया है, तो वहीं पे आप घबरा जाएंगे पेशेंट कि कहीं ये कैंसर में परिवर्तन तो नहीं हो रहा है। उनका पहला क्वेश्चन ये रहता है। दूसरा क्वेश्चन ये होता है कि ऐसा है कि सर अगर मैं बायोप्सी कराऊंगा तो बायोप्सी कराने के बाद कहीं ये कैंसर बदलेगा तो नहीं। और तीसरा क्वेश्चन होता है कि अगर कैंसर उनका डिटेक्ट हो जाता है बायोप्सी में, तो वो ये सोचते हैं कि ऐसा है कि सर कैंसर आपका बायोप्सी में डिटेक्ट हो गया है, अब मुंह का ऑपरेशन हो जाएगा, काट पीट करके मुंह जो नॉर्मल मुंह हमारा दिखाई दे रहा था वहाँ से वो वहाँ से आप मांस हटा देंगे तो बहुत अजीब फील होगा। तो अभी तक की जो ज़िंदगी मेरी चल रही है वो अच्छी चल रही है, लेकिन आने वाली ज़िंदगी ख़राब चलेगी। तो ये जो सोच होती है पेशेंट की, बिल्कुल गलत सोच होती है। गलत क्यों होती है वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे कि इनिशियल फेज में मान के चलिए कि आपकी लाइफ बहुत अच्छी चल रही है, बहुत अच्छे से एंजॉयफुल कर रहे हैं, हर चीज़ में आपको किक चाहिए, हर चीज़ में आपको मज़ा चाहिए, तो आप करते क्या हैं, आप गुटखा खाना शुरू करते हैं अपने दोस्त यार के एक संगत में। उस कंडीशन में क्या होता है कि कभी-कभी लोग गुटखा, 90% लोग गुटखा खाने से, तंबाकू खाने से मतलब बैड हैबिट से ही होते हैं, तो इसलिए मैं गुटखा का ही एग्जाम्पल दे रहा हूँ। तो गुटखा खाना शुरू करते हैं अपने दोस्त यार की संगत में। होता क्या है कि उसमें एक साल खाए, दो साल खाए, आपको मज़ा आ रहा है, किक आ रही है, कंसंट्रेशन माइंड बन रहा है, बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें आपको लग रही हैं, मतलब आपको जन्नत जैसा फील हो रहा है। लेकिन होता क्या है, वहाँ पे आपको तुरंत आपके मुंह में सडनली एक दिन कुछ अलग सा चेंजेस दिखाई दिया, या तो वाइट स्पॉट हो गया, या तो मुंह छोटा होने लगा, या तो फिर वहाँ पे एक अल्सरेशन फॉर्मेशन हो गया जो कि कई दिन से ठीक नहीं हो रहा है, मुंह में जलन भी पड़ने लगी। तो भी अब पेशेंट यहाँ पर क्या होता है कि इस चीज़ को इग्नोर करता है, अरे मुंह में तो कुछ जलन हो रही है, अरे ठीक है कोई बात नहीं, गुटखा खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं। जब उनका मुंह एक फिंगर से कम होता है और मुंह में दर्द शुरू हो जाता है, तब वो अपने आप को अवेयर आते हैं कि अब तो मुंह खुल ही नहीं रहा है, खाना खा ही नहीं पा रहे हैं, या वाइट पैचेस है उसमें भी दर्द आने लगा है। तो वो आने वाले समय में फिर अपने डॉक्टर से मिलेंगे, जो कि अगर उनका प्री कैंसरस कंडीशन और प्री कैंसरस लीजन जो जहाँ तक कि ठीक होने वाली कंडीशन में था, वहाँ पे वो उसको अब अवॉइड कर चुके हैं और अवॉइड करने के बाद उस कंडीशन से आगे बढ़ चुके हैं। मतलब कि अब कैंसर के स्टेज पे बाहर खड़े हुए हैं, दरवाज़ा खोलते ही कैंसर अंदर, दरवाज़ा खटखटाए जा रहे हैं वो।
उस कंडीशन में क्या होता है, उस कंडीशन में भी वो उस चीज़ को अवॉइड कर दिया तो फिर उनके मुंह में कैंसर शुरुआत हो जाती है। अब कैंसर का छोटा सा स्पॉट उनके मुंह में है, लेकिन जब डायग्नोस हुआ, बायोप्सी हो गई, तो बायोप्सी कराने के बाद भी पेशेंट बहुत जगह भटकता है। क्यों भटकता है? वो ये सोचता है कि अगर ये पेशेंट, ये जो मेरा कैंसर है थोड़े जल्दी जल्दी ठीक हो जाए, मतलब पहले स्टेज पे इनको बायोप्सी निकल जाती है, इतना ज़्यादा घबरा जाते हैं कि अब मैं surgery नहीं कराऊंगा। क्योंकि देखिए बायोप्सी निकलने के बाद पहले, अगर पहले स्टेज का कैंसर होता है तो पेशेंट को ये एडवाइस दिया जाता है कि भैया रेडिएशन करा लो, ठीक हो जाओगे। उसके बाद अगर सेकेंड स्टेज का कैंसर होता है, वहाँ तक नहीं है, तो फिर पेशेंट को एडवाइस दिया जाता है कि surgery होगी, रेडिएशन होगा, कीमो होगा, आप ठीक हो जाओगे। लेकिन जब ग्रेड थ्री का, मतलब ऐसे पेशेंट अगर बक्कल म्यूकोसा का कैंसर है या टंग कैंसर है, तो उसमें क्या होता है, बक्कल म्यूकोसा कैंसर में मुंह के अंदर हल्का सा आपको अल्सरेशन फॉर्मेशन है और उसको वो अवॉइड किए जा रहा है, अवॉइड किया जा रहा है, तो अवॉइड करने से क्या होता है, वो फट करके बाहर निकल जाता है, ग्रेड थ्री का कैंसर हो जाता है। ऐसे केसेस में हमारे हाथ में भी कुछ नहीं होता है और पेशेंट भी अवेयर नहीं, अवेयर क्या बताएं, अवेयर तो बहुत पहले से हो रहे थे, उनको भगवान बार बार चीज़ें दे रहे थे, लेकिन वो ऐसी चीज़ें हो जाती हैं कि उसमें फंगल इन्फेक्शन हो जाएगा, मैगट बन जाएंगे और फटकर बाहर हो जाएगा। उस कंडीशन की पेन तो बहुत ही ज़बरदस्त होता है। मतलब छोटी सी प्रॉब्लम थी, उसको उन्होंने खुद भी खुद बढ़ा करके इस कंडीशन तक ले आए हैं। इसलिए मैं बोलूँगा कि छोटी सी चीज़ें हैं, मतलब अगर स्टेज वन में अगर आपका प्री कैंसर लीजन और कंडीशन है तो हैबिट वहीं पे बंद करके दवा करना स्टार्ट कर दीजिए, आप तुरंत वहां से ठीक हो जाएंगे, किसी भी प्रकार के डरने और घबराने की ज़रूरत आपको नहीं होगी। लेकिन अगर आप वहाँ पे भी आप नहीं मानते हैं, वहाँ पे भी आप अपनी हैबिट को कंटिन्यू करके रखे हुए हैं, तो फिर क्या कर सकते हैं? फिर आपको इस प्राइमरी स्टेज का कैंसर हो गया, अब कैंसर हो गया तो भैया अब तो मान जाओ। वहाँ पे भी पेशेंट, बहुत पेशेंट ऐसे होते हैं वहाँ पे भी नहीं मानते हैं, घबराएंगे, डर होगा, डिप्रेशन होगा, परेशान होंगे, सब कुछ होगा, लेकिन हैबिट नहीं छोड़ेंगे। पान तम्बाकू गुटखा सुरती सुपारी खाएंगे ही खाएंगे, लेकिन अपने कंडीशन को देख करके आप अपने आप को संयमित रखिए और उस चीज़ से अवेयर होइए कि लास्ट स्टेज में पहुंचने से अच्छा है कि जब आपका चेहरा तब अच्छा लगेगा देखने में ना कि जब आप दुनिया में रहोगे। तो इसलिए पहले स्टेज के कैंसर में ही तुरंत अपने बक्कल म्यूकोसा में कैंसर हो, चाहे टंग कैंसर हो, चाहे लैरिंग कैंसर हो, चाहे फेरिंग कैंसर हो, चाहे थायराइड का कैंसर हो, किसी भी प्रकार का कैंसर है तो पहले स्टेज में ही उसको क्योर करने की कोशिश कीजिए। पहले स्टेज में ही छोटा सा पीस काट करके निकाल के आपको ठीक हो जाएगा। पहले स्टेज के कैंसर के सर्वाइवल जो रेट है वो सत्तर से अस्सी परसेंट है, सोच लीजिए पहले स्टेज में ही। उसके बाद जब पेशेंट इतना घबरा जाता है, इतना भागता दौड़ता है, दुनिया भर की चीज़ें दौड़ने लगता है, ग्रेड थ्री में पहुंच करके वो उस चीज़ को बढ़ा करके आप अगर किसी के पास जाएंगे तो एक कंडीशन ऐसी आती है कि हम लोगों के हाथ में नहीं कुछ रह जाता है, जिसको कि हम लोग उनको सहानुभूति दे के बोल देते हैं कि आप उसका आप सेवा कीजिए। तो इसलिए इस कंडीशन तक ना आए, बहुत ज़्यादा अवेयर रहिए। ये वीडियो आपको अवेयर करने के लिए बनाया गया है, ना कि डराने के लिए। इसलिए किसी भी प्रकार से डरना नहीं है, बिल्कुल मजबूत रहना है, अपने आप को बिल्कुल स्ट्रांग बना के रखना है। अगर किसी के मुंह के अंदर कैंसर निकल जाता है, गले में कैंसर निकल जाता है, जीभ में कैंसर निकल जाता है, इनिशियल फेज का ही कैंसर है, तो उसका तुरंत एट ए टाइम आपको इलाज करना है। डरना, भागना और घबराना नहीं है, क्योंकि वहीं पे इलाज करेंगे तो तुरंत ठीक हो जाएगा। जीभ का कैंसर है, पॉइंट फाइव एम एम का है, वन एम एम का है, छोटा सा स्पॉट है, तो वहीं पे आप घबरा गए कि भाई जीभ में कैंसर हो गया। अब जैसे इतना ज़्यादा परेशान हो हो के हो के कैंसर हॉस्पिटल तक पहुंचने पहुंचने में वो पेशेंट का कैंसर छोटा सा जो स्पॉट था वो बड़ा होकर के बहुत बड़ा हो गया। अब क्या होगा कि उस कंडीशन में उस पेशेंट की पूरी की पूरी जीभ निकालनी पड़ेगी। अब वहाँ से वो पूरी लाइफ बात नहीं कर पाएगा। एक छोटा सा गुटखा, एक छोटा सा तंबाकू, एक छोटी सी सिगरेट आपकी लाइफ कैसे चेंज करती है आप खुद जानिए। तो इसलिए इन सारी चीज़ों को छोड़ करके आप अपनी चीज़ों को, बहुत सारी दुनिया में ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जो आप लेकर के एंजॉय कर सकते हैं, किक आपको मिल सकती है और जो आप लेकर के अच्छे से अपने आप को मेंटेन कर सकते हैं, अपने परिवार को देख सकते हैं। तो भैया इन्हीं चीज़ों पे क्यों आपको किक आती है? जैसे कि मैं अपने हर वीडियोस में बताता हूं कि मेरे पचास हज़ार सब्सक्राइबर पूरे होने के उपलक्ष्य में हमने पेशेंटों को दवा, कुछ पेशेंट को, टॉप थ्री पेशेंट को दवा फ्री देने के लिए सोचा है। तो आप मेरे वीडियोस पे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि कमेंट कीजिए, जिससे कि हमें पता हो सके कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देख रहे हैं। और एक सप्ताह के अंदर जो सारे वीडियोस को कमेंट करके, सब्सक्राइब करके उसको शेयर किया होगा और शेयर करके उसका स्क्रीनशॉट हमें व्हाट्सएप पे भेजा होगा, हम ये कोशिश करेंगे कि टॉप थ्री लोगों को हम दवा फ्री में दें। इसका रिजल्ट मैं संडे को आपको बताऊंगा, अगले संडे को।